केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने पश्चिम बंगाल के पेट्रापोल में एक यात्री टर्मिनल भवन और एक मैत्री द्वार का उद्घाटन किया। पेट्रापोल में दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा भूमि बंदरगाह है और भारत बांग्लादेश के बीच व्यापार और वाणिज्य के लिए ये महत्वपूर्ण प्रवेश द्वार है।
केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने कोलकाता के निकटवर्ती उत्तर 24 परगना जिले में पश्चिम बंगाल के लैंड पोर्ट पेट्रापोल में यात्री टर्मिनल भवन और मैत्री द्वार का उद्घाटन किया। पेट्रापोल में दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा भूमि बंदरगाह है और भारत बांग्लादेश के बीच व्यापार और वाणिज्य के लिए एक महत्वपूर्ण प्रवेश द्वार है। पेट्रापोल बेनापोल व्यापार और यात्री आवागमन दोनों के मामले में भारत बांग्लादेश के लिए सबसे महत्वपूर्ण भूमि सीमा क्रॉसिंग में से एक है। गृह मंत्री ने पश्चिम बंगाल के लैंड पोर्ट पेट्रापोल में यात्री टर्मिनल भवन और मैत्री द्वार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की दूरदर्शिता का प्रतीक बताया।
पेट्रोपोल लैंड पोर्ट दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा पोर्ट है और ये सबसे व्यस्त पोर्ट भी है। और भारत और बांग्लादेश के बीच जो व्यापार होता है भूमि मार्ग से, इसका 70 प्रतिशत व्यापार अकेला ये लैंड पोर्ट अथॉरिटी का पेट्रोपोल करता है।
मैत्री द्वार भारत बांग्लादेश द्वारा सहमत जीरो लाइन पर एक संयुक्त कार्गो गेट है। भारत और बांग्लादेश के बॉर्डर पर मैत्री द्वार तस्करी और अन्य गैरकानूनी गतिविधियों पर नियंत्रण करेगा। भारत बांग्लादेश के बीच तस्करी को रोकने में मदद मिलेगी। मैत्री द्वार से जांच एजेंसियों का सभी ट्रकों पर नियंत्रण हो पाएगा। देश की आंतरिक सुरक्षा को भी पहले से अधिक पुख्ता करने में मदद मिलेगी। मैत्री द्वार आधुनिक सुविधाओं से लैस है। मैत्री द्वार यातायात उल्लंघनों की पहचान करने में भी मददगार होगा। दोनों देशों के बीच होने वाले ट्रकों की आवाजाही पर सटीक नजर रखी जा सकेगी। अनधिकृत वाहनों के प्रवेश को रोकने में आसानी होगी। गेट पर बैरियर से वाहनों के प्रवाह को नियंत्रित किया जा सकेगा। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने कहा कि पीएम मोदी ने आंतरिक सुरक्षा के साथ साथ सीमाओं की सुरक्षा को मजबूत बनाया है। उन्होंने कहा कि पिछले दस वर्षों में लैंड पोर्ट्स अथॉरिटी ने प्रगति की है।
ये लैंड पोर्ट अथॉरिटी, इसका कंसेप्ट ही मोदी जी ने बदला। पहले इसको एक व्यापार का साधन मानते थे, अब समृद्धि और शांत का, शांति का एक द्वार बनकर रहा है। हमारे पड़ोसी राष्ट्रों से हमें जोड़ने का काम कर रहा है।
पेट्रापोल बेनापोल सीमा बांग्लादेश सीमा पर सबसे व्यस्त भूमि बंदरगाहों में से एक है, क्योंकि दोनों देशों के बीच लगभग 70 प्रतिशत व्यापार यहीं से होता है। ये गेट प्रतिदिन 600 से 700 ट्रकों के आवागमन को तेज और सरल बनाएगा। भारत का भूमि बंदरगाह प्राधिकरण इस टर्मिनल और गेट का संचालन करेगा। इस परियोजना से न केवल भारत बांग्लादेश यात्रा अनुभव में सुधार आएगा, बल्कि इसे एशिया के एक महत्वपूर्ण केंद्र के रूप में स्थापित करने में भी मदद मिलेगी। Bureau report, DD news.